आज मैं आपके लिए बहुत आसान सी recipe लाई हूँ, rasmalai laddu की recipe, जो कि घर पे झटपट बन जाएंगे और सबको बहुत पसंद आएंगे। कोई भी त्यौहार हो या मीठा खाने का ही मन हो तो ये वाली recipe आप ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स चाहिए इस recipe को बनाने के लिए। ये बिल्कुल एक नई recipe है rasmalai laddu, तो अपनी मिठाई की लिस्ट में एक और recipe जोड़ लीजिए। इस recipe को बिल्कुल एंड तक देखिएगा, टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ मैं आपके साथ ये recipe की डिटेल्स शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले हमें ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करना है। उसके लिए एक पैन लेंगे, उसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून काजू, एक टेबलस्पून पिस्ता, एक टेबलस्पून ही बादाम। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे रोस्ट करना है गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। दो तीन मिनट लगेंगे इसे रोस्ट होने में। जैसे ये रोस्ट हो जाए उसके बाद इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे थोड़ी देर। फिर इसे ब्लेंड करेंगे मिक्सी जार में। पल्स पे ब्लेंड करना है, यानी कि रुक रुक कर इसे ब्लेंड करना है ताकि ये एक पाउडर फॉर्म में आ जाए। पेस्ट नहीं बनानी, ध्यान रखिएगा पाउडर फॉर्म में हमें चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं जो भी ड्राई फ्रूट्स थे वो मैंने दरदरे पीस लिए हैं। अब क्या करना है, एक बाउल लेना है, उसमें ऐड करना है वन टेबलस्पून के करीब मिल्क। वार्म होना चाहिए ये। इसमें ऐड कर देंगे पाँच से छः स्ट्रैंड्स ऑफ सैफरन और इसको मिक्स कर देंगे। थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो सैफरन है उससे एक बहुत बढ़िया सा कलर आ जाए। पैन में 40 ग्राम के करीब डेजिग्नेटेड कोकोनट ऐड करिएगा और उसे रोस्ट करिएगा मीडियम टू लो फ्लेम पर जब तक गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आ जाता। इसको रोस्ट होने में लगभग हमें लगेंगे तीन से चार मिनट। ध्यान रखना है कि इसे ज़्यादा रोस्ट नहीं करना, नहीं तो ये कड़क हो जाएंगे और जब हम rasmalai laddu बनाएंगे तो ये बिल्कुल भी स्वाद नहीं लगेंगे। तो बस हल्के से गोल्डन कलर में आ जाए तो अब गैस की फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है और थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही रहने देना है ताकि ये ठंडा हो जाए। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन प्रेस कर दें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। अब पैन में ऐड करेंगे वन टेबलस्पून घी। फ्लेम को लो ही रखना है। साथ ही हम ऐड कर देंगे 125 ग्राम के करीब ग्रेटेड पनीर। जो पनीर मैंने यहाँ पे ऐड किया है वो थोड़ा सा पहले ड्राई कर लिया था मैंने कपड़े में लपेट के, फिर उसे ग्रेट किया था। फ्लेम को लो टू मीडियम रखिएगा जब आप स्टर कर रहे होंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसे ऐसे ही स्टर करना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। यकीन मानिए ये recipe बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसमें मैं ऐड करूँगी आधा कप पाउडर शुगर यानी कि बूरा। मैंने बूरा को पहले छन्नी की मदद से छान लिया था, उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। मिक्स कर लेंगे सारे इंग्रेडिएंट्स को। जो डेजिग्नेटेड कोकोनट हमने रोस्ट की थी वो इसमें ऐड कर देंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स पीस के जो हमने पाउडर बनाया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे। जो भी इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वो एक एक मिनट के गैप पे कर रही हूँ ताकि ये मिक्स अच्छे से हो जाए। अब मैं ऐड कर रही हूँ सैफरन मिल्क, इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाएगा rasmalai laddu में।
कलर बहुत प्रॉपर नहीं आया, इसलिए मैंने चुटकी भर हल्दी डाली है। अगर आप चाहें तो फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं, दो से तीन ड्रॉप। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और देखिए जो सारा मिक्सचर है इकट्ठा होना शुरू हो गया है, मतलब ये प्रॉपर रेडी है। अब इसमें डालेंगे आधा टीस्पून रसमलाई एसेंस, ये आपको मार्केट में मिल जाएगा। आपको अगर केवड़ा का टेस्ट पसंद है, रोज़ का टेस्ट पसंद है, तो सबके एसेंस मार्केट में मिल जाते हैं। तो जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो वो वाला एसेंस डालिए और अपने फ्लेवर का लड्डू बनाइए। एसेंस को डालते ही एक मिनट के अंदर फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा और रेडी है ये मिक्सचर। किसी भी प्लेट में निकाल के ठंडा कर लीजिए और जब ये मिक्सचर इतना ठंडा हो जाए कि आप हाथ पे बर्दाश्त कर पाएँ तो इसके गोल गोल से लड्डू बना लीजिए। टेस्ट और फ्लेवर से भरपूर ये rasmalai laddu घर पे बनाना तो बनता ही है। इसको डेकोरेट कीजिए अपने मन चाहे स्टाइल में। मैं यहाँ पे लगा रही हूँ सिल्वर वर्क, जिससे ये लगे बिल्कुल मार्केट जैसे। इस नई और इजी recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरे साथ शेयर कीजिएगा अपने सजेशंस एंड कमेंट्स कि कैसी लगी आप सबको ये recipe. मैं मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया टेस्टी टेस्टी recipes के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.